नमस्कार राजे सरक्लाशेश में आपका स्वागत है इस वीडियो में आधुनिक आवर्त नियम क्या है तथा आधुनिक आवर्त शाड़ी की क्या विशेशता है क्या खुबिया है इस बात की चर्चा होगी तो शुरू करते हैं पहले आधुनिक आवर्त नियम सन 1913 में मोजले ने परमाणु क्रमांग की खोज की अपने प्रयोगों की द्वारा मोजले ने यसित किया कि परमाणु का आधार भूत गुड परमाणु क्रमांग पर निर्भर करता है सन 1913 में बैग्यारिक मोजले ने परमाणु क्रमांग की खोज की परमाणु क्रमांग आप जानते हैं कि नाभिक में उपस्थित प्रोटानों की संख्या होती है अपने प्रेगों की द्वारा मुझले ने यसित किया ये प्रूप किया कि परमाणु का आधार भूत प्रापर्टी परमाणु क्रमांग पर निर्भर करता है न की परमाणू भार पर इस आधार पर उन्होंने आधुनिक आवर्त नियम का प्रतिपादन किया इस नियम के अनुशार तत्यों के भातिक और रासानिक गुड उनके परमाणू क्रमांकों के आवर्ति फलन होते हैं अब समझे आवर्ति फलन क्या होता है अर्थात तत्यों को उनके बढ़ते प्रमाणू क्रमांक प्रमाणू संख्या के क्रम में रखने पर एक निशित अंत्राल के पसाद उनके गुड़ों की पुन्रावित्ति होती है यहीं आवर्ति फलन है यानि एदी हम ततों के उनके बढ़ते हुए परमाणुक्रमांकों के क्रम में रखें तो एक निशित अंतराल एक निशित शंख्या के पसाथ उनके गुडु में क्या होती है? पुन्रावित्य, पुन्रावित्य होने लगते हैं, ते हुआ आधुनिक आवर्थ नियम, अब जानते हैं, आधुनिक आवर्षाणि की विशेष्थाएं, कितने आवर्थ हैं, कितने शमू हैं, और अन्नी विशेष्थाएं क्या हैं, उसको समझते हैं, आधुनिक आवर्षा साड़ी में तत्तों को उनके बढ़ते भी परमारु क्रमांग के आधार पर रखा गया है। ये तो मैं पहले बता चुका हूँ। अब देखी इस साड़ी में साथ चैतिंग पंक्तियां हैं जिनें आवर्द कहते हैं। अब अगली विशेष्टा क्या है। परमारु क्रमांग 58-71 तक लेंथिनाइट स्त्रेणी और परमारु क्रमांग 90-103 तक एक्टिनाइट स्त्रेणी के तत्तों को आवर्द साड़ी के नीचे दो चैतिज पंक्तियों में अलक से रखा गया है। जो दो चैतिज पंक्तियों में अलक से रखा गया है। तो हम इसको आपको दिखा रहे हैं। देखे आधुनिक आवर्द साड़ी का एक यहां पर टेबल आपके सामने है। देखे जिस में है साथ चैतिज पंक्तियों देखे एक दो तीन चार पांच छोर शाथ यह साथ चैतिज पंक्तियों हों गई आपके। अब यहां लिखा है परमाणुक्रमाग 58 से एकातक लेंथेन आइड स्रेड़ी और परमाणुक्रमाग 90 से 103 तक आक्टिन आइड स्रेड़ी के तत्यों को आवर्शाड़ी के नीचे दो चैतिज पंक्तियों में अलग से रखा गया है। यहां देख रहा है यह लेंथेन आइड है इसी जगह यह नीचे आए यह देखे यह जितने तत्यों है इसी जगह है एक जगह रखा गया और यह जो लाइन है यह एक्टिनाइड स्रेड़ी कहते हैं यह समझेजे यह हैं लेकिन उसको एक अस्थार परम उसका अद्यान नही 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 यह है आधुनिक आवर्षांडी इसके शॉर्ट ले सकते हैं पहले आवर्थ में दो तत्व हाइड्रोजन हीलियम और दूसरे में लीथियम, बेरिलियम, बोरान, कारवन, नैट्रोजन, आक्सीजन, फ्लोरीन और नियान तीसरे में आप देख सकते हैं अब देखिए इस साड़ी में तत्व को उनके इलेक्टानिक बिन्यासों के आधार पर चार खंडों यस ब्लाग, टी ब्लाग, डी ब्लाग, यह ब्लाग में विवाजित किया गया है इस साड़ी में तत्वों को उनके इलेक्टरिक बिन्यास के अधार पर चार ख़ंडों में विवाज यस तो आप यहाँ देख सकते हैं यह यस ब्लाक है फिर पी ब्लाक, पी ब्लाक देखें यहां से यहां तक तीरह से 8 तक, दी ब्लाक आपका यहां है और यस ब्लाक आपका ये नीचे है यानि अन्तिम तत्व जो होते हैं इसमें यस ब्लाक में होते हैं यस ठीक आर्बिटल में इसमें पी आर्बिटल में इसमें डी आर्बिटल में इसमें इफ आर्बिटल में इसी आधार पर रखा गया है अब देखे अगली पिशिस्ता इस राणी के आवर्त में बायें से दायें जाने पर तत्तों के गुड़ों में क्रमिक परिवर्तन होता है इस राणी में हम बायें से दायें जाएं तो जो गुड़ होते हैं क्रमिक परिवर्तन होता है इस आर्श राणी के वर्ग में उपर से नीचे जाने पर तत्तों गुड़ों में कर्मिक इसी प्रकार यदि उपर से नीचे आएं तो उनके गुड़ों में भी कर्मिक परिवर्ता होता है नमस्कार